दोस्तों, R Maurya चैनल में आपका स्वागत है। और जैसा कि आजकल मोटापा अभिशाप है, उसी तरह से बहुत ज़्यादा पतलेपन भी निंदा का कारण है। दोस्तों, कुछ लोग तो अपने मोटापे से बहुत परेशान हैं और कुछ लोग इतना ज़्यादा पतले हो जाते हैं कि उनकी सुंदर शरीर भी अच्छी पर्सनालिटी न मिलने के कारण अच्छी नहीं लगती। कई बार तो शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है और ऐसे में बहुत बार देखा गया है कि नौकरी जल्दी नहीं मिलती ऐसे बच्चों को, जबकि सारा एजुकेशन रहता है, सारी योग्यताएँ रहती हैं और लड़कियाँ भी नहीं पसंद करती हैं। तो दोस्तों, जानते हैं कि किस कारण से इतना पतला व्यक्ति हो जाता है, इतना पतलापन का क्या कारण है? तो कुछ जो मुख्य कारण है मैं इसको आपको बताती हूँ। वैसे बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिसमें बहुत कुछ तो नहीं किया जा सकता, लेकिन ऐसा नहीं है कि इसको मैनेज नहीं किया जा सकता और पर्सनालिटी को बनाया नहीं जा सकता। तो दोस्तों, पहला कारण होता है हेरिडिटी, अनुवांशिकता। जैसा कि आप जानते हैं कि जैसे माता-पिता होते हैं वैसे ही हमारी पर्सनालिटी होती है, लेकिन अगर आप उसको भी बनाना चाहते हैं तो आप उसको अच्छा बना सकते हैं। दूसरी चीज़ होती है माल न्यूट्रिशन, असंतुलित आहार। तीसरी होती है बहुत सारी बीमारियां, गंभीर डिजीजेज, जैसे कि टीबी, क्षय रोग जिसको कहते हैं, शुगर, हार्ट की बीमारी, लीवर की बीमारी, कैंसर की बीमारी। अगर इस तरह की बीमारियां शरीर में हैं तो पर्सनालिटी अच्छी नहीं हो पाती, मोटापा नहीं मिल पाता। चौथी होती है वो कि कुछ जो हैबिट्स होते हैं, जैसे अत्यधिक मद्यपान करना, अल्कोहल का लेना, शराब का लेना। और पांचवी होती है कि टेंशन लेना या स्ट्रेस लेना, बहुत ज़्यादा उलझना या बहुत चीज़ों को सोचना, मानसिक स्थितियों को ख़राब रखना। और दोस्तों, एक बहुत बड़ा बड़ा कारण होता है जो बचपन में अगर बच्चों का अच्छे से ध्यान नहीं दिया जाता है, अगर वो कुपोषित हो जाते हैं या बाय बर्थ कोई डिजीज़ रहती है तो उसके कारण से भी ये अच्छी पर्सनालिटी प्राप्त नहीं कर पाते हैं और बहुत ही दुबले पतले रह जाते हैं। दोस्तों, आजकल मार्केट में बहुत सारी दवाएं आई हुई हैं, लेकिन मैं आपको एक सलाह देना चाहती हूँ, आपको एक निर्देश देना चाहती हूँ तो कि कभी भी आप मार्केट के दवा का इस्तेमाल नहीं करिए। दोस्तों, आप जानते हैं ये मार्केट की जो दवा होती है वो आपके शरीर को मोटा तो बना देगी, लेकिन बाद में आपके लिए ये बहुत ख़तरनाक साबित हो, होगी। कई बार तो खुद देखा गया है कि इसमें इतने बड़े रोग हो जाते हैं कि व्यक्ति की जान भी चली जाती है। ये हमारे हार्मोन्स को डिसबैलेंस कर देते हैं और बाद में ये कैंसर जैसे रोग, हार्ट अटैक जैसे रोग को डेवलप कर देते हैं। दोस्तों, बहुत सारी ऐसी पद्धतियाँ हैं, बहुत सारे उपचार ऐसे हैं जिससे हम अपने शरीर को बना सकते हैं, आप अपने शरीर को बना सकते हैं। घर में बहुत सारी हमारे चीज़ें पड़ी होती हैं, हमारे किचन में होती है, हमारे खेतों में होती है, जिनसे हम अपने शरीर को बना सकते हैं। और आयुर्वेद की जो उपचार है वो बहुत ही अच्छा है मार्केट की दवा के अपेक्षा। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि इसके क्या टिप्स हैं। आप अगर पर्सनालिटी डेवलप करना चाहते हैं, वेट गेन करना चाहते हैं तो आप क्या करें। तो पहली चीज़ होती है दोस्त कि बहुत ही आसान जो चीज़ है, मैं बिल्कुल आसान चीज़ को बताना चाहती हूँ, बहुत आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप देखते हैं मार्केट में बारह महीना लगभग केला उपलब्ध रहता है। तो आप अगर चार केले का सेवन पर डे कर लें और दूध पी लें तो बहुत ही उत्तम होगा। अगर नहीं आप चार केले को खा पा रहे हैं तो दो केले को आप दूध में मैश कर लीजिए और उसको पी लीजिए। दिन का केला और दूध पीना बहुत अच्छा, अगर आपके पास टाइम नहीं, आप दोपहर में भी और शाम में भी कर सकते हैं। दूसरी चीज़ होती है कि आप पहले अपने खान पान का ध्यान रखें। ज़रूरी नहीं कि आप तो भोजन अच्छे से नहीं कर रहे हैं, बाकी इधर उधर की चीज़ें खा रहे हैं, इससे भी वेट गेन नहीं होगा, पर्सनालिटी अच्छी नहीं बनेगी। तो पहले अपने संतुलित आहार और खाने का टाइम का ध्यान रखें कि आप समय से खाएं। तीसरी चीज़ होती है दोस्तों, अगर आप में सब कुछ है, समझ में नहीं आ रहा है कि वेट गेन क्यों नहीं हो रहा है, तो एक मुलेठी आती है, आप जानते हैं मार्केट मिलती है, आयुर्वेद किसी दुकान पे मिलती है। आप मुलेठी को ले लीजिए, उसका पाउडर बना लीजिए और पाउडर को रात में वेट के अनुसार, अगर आपका वेट बहुत ही कम है तो आप डेढ़ चम्मच ले सकते हैं, अगर आप ठीक हैं तो दो चम्मच लेकर आप गर्म पानी का सेवन करें पर डे। ये चयापचय क्रिया और बहुत सारी अंदरूनी जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनको ठीक करती हैं, इसके वजह से आपका वेट गेन हो सकता है। दोस्तों, वैसे तो कहने को जो ड्राई फ्रूट्स होते हैं बहुत अच्छे होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट इसमें होते हैं, फाइबर्स होते हैं बहुत तरह के और बहुत बेस्ट टाइप की इसमें विटामिन्स होती हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर व्यक्ति ड्राई फ्रूट्स खा सके। तो आप बिना ड्राई फ्रूट्स खाए भी अपने शरीर को उतना ही तंदुरुस्त बना सकते हैं, वेट गेन कर सकते हैं।
क्योंकि आप मौसम के अनुसार सलाद का सेवन कर सकते हैं। आप अपने खेतों से, जैसे आजकल है मूली है, गाजर है और टमाटर है और बहुत सारी ऐसी चीज़ हैं जो उपलब्ध हैं या मार्केट में बहुत ही सस्ते रेट में उपलब्ध हैं, आप उसका सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करें। जानते हैं इसमें क्या होता है? इसमें बहुत ही उत्तम क्वालिटी का फाइबर होता है, बहुत तरह के इसमें विटामिन्स होते हैं और ये डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत अच्छे से मेंटेन रखता है, जिससे आपकी भूख खुलती है और आपका खाना पचना, अच्छे से पचना शुरू हो जाएगा तो आपका वेट गेन होने लगेगा। क्यों? कि इसमें रक्त कोशिकाएँ जो होती हैं, जो टिश्यूज़ होते हैं, जो हमारी कोशिकाएँ होती हैं, जो सेल होती हैं, ये एक तरह का इनमें एक इम्प्रूवमेंट होता है और ये शक्तिशाली मांसपेशियाँ शक्तिशाली होती हैं, जिसकी वजह से ऑलरेडी आप वेट गेन कर लेते हैं, आपका भार, आपका वेट बढ़ जाएगा। दोस्तों, कोशिश करिए कि आप मसालेदार सब्जियों का सेवन ना कीजिए और बहुत ज़्यादा स्पाइसी चीज़ों का सेवन ना कीजिए। आपको अगर खाना है तो बहुत सारी पत्तेदार सब्जियां आजकल मार्केट में आई, बहुत सस्ती हैं, आप उसका सेवन करें। और सोयाबीन है और न्यूट्रीनिगेट है, इस तरह की जो बेली वाली, फली वाली जो चीज़ें हैं, क्योंकि इसमें हाई प्रोटीन होता है, तो उसका आप सोयाबीन है उसका आप सेवन कर सकते हैं, बीन्स है आप करिए। और दाल को, अरहर की दाल पर डे लेना, आप चाहे घी के साथ ले रहे हैं, बहुत वो कारगर नहीं होता। माना कि फैट थोड़ा सा होता है घी में, लेकिन अगर आप मिक्स दाल का इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपकी शरीर बहुत ही अच्छी, आकर्षित और सुंदर बन सकती है, वेट भी गेन हो सकता है। दोस्तों, आप एक चीज़ का ध्यान रखिए कि सिर्फ खाने से सब कुछ नहीं हो सकता है, इसके साथ कुछ और करना पड़ेगा। एक तो जो बैड हैबिट्स हैं उनको छोड़ देना है, स्मोकिंग छोड़ देना है और मद्यपान, अगर शराब का सेवन कर रहे हैं तो उसको छोड़ देना है। जो बच्चे कम उम्र में इन दोनों का सेवन करते हैं उनकी सेहत खराब हो जाती है, तो जल्दी बनती नहीं, तो इसके लिए ये जो बैड हैबिट्स हैं उनको छोड़ना पड़ेगा। या आप ज़्यादा स्ट्रेस में होते हैं, ज़्यादा टेंशन में होते हैं, तो आप उनको अवॉइड कीजिए और आप ज़्यादा से ज़्यादा म्यूजिक सुनने की कोशिश करिए, अपने को खुश रखने की कोशिश कीजिए। ये भी वेट गेन करने में बहुत सहायक होता है।
दोस्तों, जो लोग अगर मांसाहारी हैं, नॉन वेजिटेरियन हैं, वो अच्छी किस्म की मछली या उत्तम किस किस्म के मीट का यूज कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, सप्ताह में दो बार या तीन बार, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें भी बहुत अच्छी तरह के विटामिन्स होती है, बहुत अच्छी तरह के मिनरल मिनरल्स होते हैं जो आपकी पर्सनालिटी को इम्प्रूव कर सकती हैं। और दोस्तों आ, कोई ये नहीं है कि आप जो है आ, बहुत ज़्यादा इससे परेशान हो और चाहें कि तुरंत मेरा वेट गेन हो जाए, मेरा वज़न बढ़ जाए, तो ऐसा नहीं होता। अगर तुरंत वेट आप बढ़ाना चाहेंगे तो बहुत तरह की प्रॉब्लम हो जाएगी, मैं आपको बता दे रही हूँ, क्योंकि सडन बढ़ा हुआ वेट से घुटनों में दर्द हो जाता है, जॉइंट पेन हो जाता है और सांस फूलने लगती है। तो ये थोड़ा सिक्स मंथ में अगर आपका हो रहा है तो बहुत अच्छी बात है, इसको आप लगे रहिए। और जितनी मैंने चीज़ें बताई इसमें से अगर कोई दो चीज़ आप फॉलो करें, उसको कंटिन्यू करें। देखिए रेगुलरिटी ज़रूरी है। अगर आप रेगुलर नहीं है और फिर कहें कि नहीं इससे कोई हमें फ़ायदा नहीं हुआ, तो ऐसा नहीं है। आपको रेगुलर कम से कम ढाई से तीन महीना करना पड़ेगा, इसके बाद आपकी सेहत बन जाएगी। ये सवाल मिस्टर रणजीत कुशवाहा गाजीपुर से हमसे पूछे थे कि मैडम कैसे सेहत बनाया जाए, तो मुझे उम्मीद है कि कुशवाहा जी आपको ये मेरी बातें समझ में आई होंगी और आप इसमें से कोई भी दो टिप्स ज़रूर यूज़ करिए और आपकी सेहत बन जाएगी। और दोस्तों मुझे उम्मीद है कि कुशवाहा जी के साथ साथ आपको भी बहुत सारी जानकारी मिली होगी और आपके लिए ये बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। तो आप ऐसी आगे वीडियो देखने के लिए और कुछ नई जानकारी लेने के लिए जो भी आपको प्रॉब्लम होती है आप मुझसे कमेंट बॉक्स के थ्रू पूछ सकते हैं। तो इसके लिए R Maurya चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। जब भी मैं कोई इस तरह की वीडियो लाऊं तो दोस्तों आप उसको देख सकें और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। धन्यवाद।